वेलो स्टुडेंट्स आज का हमारा टोपिक है परी मेंडेलियन इनरीटेंस यानि कि ब्लेंडिंग इनरीटेंस जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में आपको बताया था मेंडल से पहले भी थुड़ा बहुत कारिये इनरीटेंस के ऊपर हुआ था उसी कारिये को हम परी मेंडेलियन इनरीटेंस के रूप में या ब्लेंडिंग इनरीटेंस के रूप में आपके सामने रखेंगे कुछ थोरी थी जिनका अलगलग तरीके से ये मानना था कि इस तरीके से इनरीटेंस होता है तो उनी थेयोरी को हम डिसकस करेंगे जो फॉर्स्ट हमारी थेयोरी है वो है मोईस्ट वेपर थेयोरी मोईस्ट वेपर थेयोरी मोईस्ट वेपर थेयोरी ये पाइथा गोर्ष ने दी थी किसने दी थी पाइथा गोर्ष पाइथा गोर्ष यह थोरी पाइथागोस ने देते, क्या कहते हैं, according to this theory, कर दोओ 小ु तो यह रओरài, क्या क्या हैं, यह रर बसतर्ट अच्ट वर्ण वाइभ रण पर्यों क्या हैं। मजस्ट वपर स्फ़्पर्य टीजिस फ्नौ रीजिस फ्न रीजिस स्ट्स्टर्ट, से चार्ड्यूं को रसे तकिन्यूद्स Sn дв़ली आई रीजिसम। ओल पार्ट, ओल पार्ट ओफ, में, डूरिं, डूरिं, सेक्ष्वल इंटर कोस, सेक्ष्वल इंटर कोस, क्या कहती है जोरी, यह जोरी यह कहती है, कि, मॉइस्ट वेपर्स, यह जोरी का नाम इसे लिये पड़ा, मॉइस्ट वेपर्स रिलीज होते हैं, फ्रों, ओल बोडी पार्ट्स ओफ में, ओल बोडी पार्ट्स ओफ में, डूरिं, सेक्ष्वल इंटर कोस, एंट फॉर्म सिमिलर बोडी इन वोंग ओफ, वोंग का मतलब बगता है गरवाश्य, इन वोंग ओफ, फीमेल बोडी, फीमेल, तो थ्योरी, मॉइस्ट वेपर्स ओफ त्योरी, कि किस ने दी, पाइथा कोर्ष, पाइथा कोर्ष एक साइन्टिस्ट हुआ है बहुचांचि, यह कहते हैं कि हरेट बोडी पार्ट से, मॉइस्ट वेपर रिलीज होते हैं, मेल के हर बोडी पार्ट से, कब? डूरिं कोईटस, और यह फ्यूज होके, एक वैसे ही बोडी बन जाती है, जिस तरीके की बोडी से, यह मॉइस्ट वेपर निकल के आए हैं, इन दा वोंड ओ फिली, यह जो ली थी, यानि कि हर बोडी पार्ट से, कुछ वेपर्स के रूप में कुछ चीज निकल के आई है, और वो फ्यूज हो के, हो हो के, एक एम्ब्रियो बना, और वो व साइट दा, फिमेर बोडी, चुकि यह थी, यह कहती है, कि इसमें, मॉइस्ट वेपर रिलीज होते हैं, तो इसलिए थी थी, का नाम, मॉइस्ट वेपर थी पड़ा, लेकिन जो दूसरी थी, वो थी, फ्लूड थी, फ्लूड थी, फ्लूड थी, या रिप्रोड़क्टिव बलड थी, ये अरिस्टोर्टल ने इस थीोरी को दिया था, इस थीोरी वोज गीवन बाई, अरिस्टोर्टल, अरिस्टोर्टल, जो फादरो, पायलोची या फादरो, जो लोजी रहे हैं, अरिस्टोर्टल, तिस भरिवाज की वर भाई, अरिस्टोर्टल, ये अरिस्टोर्टल को पाई था, वो ओश्व में, थुड़ा सा कॉंट्रवर्सी, क्या, ये कहते थे, मॉइस्ट वैप पर रिलीज होते हैं, हर बोड़ी पाइट से, लेकिन जो अरिस this theory, according to this theory, fudu, is released from all body parts of male instead of moist wepper moist wepper की बजाए के लिज़ ओता है fluid के लिज़ ओता है fluid during quietness during quietness नब sexual intercourse और फिर similar body बन जाती है किसके अंदर female के warm के अंदर तो बस इन दोल्मों थोरी में यही अगतर है यह क्या कह रही है underline moist weppers release होते है लेकि यह क्या करते है fluid release होता है this theory this theory said that reproductive blood is pure is said that reproductive blood यानि के जो वो fluid release होता है reproductive blood यानि के semen is pure यानि फॉष्ग ईड प्मे होग tuck I AM यानि के या बदु आज-जु आ पो यानि के निज के भिवे मेंस्ट्वल फ्लूड मेंस्ट्वल फ्लूड यहनि कि जो मेंस्ट्वल फ्लूड है इनकि फीमेल रिपोड़क्टिव बलड है वो इंप्योर है और जो मेल रिपोड़क्टिव बलड है यहनि कि जो सीमन है वो प्योर है तो जो हर बोड़ी पार्ट से रीलिड होता है है और फिर HOW एक हे बोड़ी पार्ट सी Upी बिर्डेता हैeing और फिर वहाई इन सी गजा हूँ होँ घुरूब हो जाges टो यहां दूडबलिदी थ्योरी अरिश्टोडन घी अब तो तू टिस्री है तियोरी वो है प्रेफॉरमेशन थियोरी तिश्री तियोरी कुल सी है प्रेफॉरमेशन थियोरी। उसमें ये कहते हैं कि जो life है वो already exist होती है किसके अंदर जो gamets होते हैं उनके अंदर बहुत सुक्षम रूप में pre-formation theory pre-formation theory of both given by given by Samarum S-W-A-M-M-E-R-D-A-M सेमेर्डर्ड ने इस थोरी को दिया था according to this theory according to this theory एक कहती है our life is already exist life is already exist life is already exist किसमे इन गेमेट्स इन गेमेट्स गेमेट्स का मतलब स्पाम और एक के अंदर इन मिनियेचर फ्म में इन मिनियेचर शुक्षम रूप में मिनियेचर फ्म मिनियेचर फ्म यानिके यह थोरी कहनों शारव इनका क्या मालना था already exist है life यानिके pre-formed है already exist का मतलब life pre-formed है पहले से ही बनी गेमेट्स के रूप में मिनियेचर फ्म में प्रकुष सुक्षम रूप ने फिर जब further growth कैसे होती है जब यह गेमेट्स fuse करते हैं blend करते हैं mix होते हैं के दुरान तो फिर उनकी further growth stimulate होती and further growth further growth of life occurs due to due to fertilization fertilization यानि कि fusion of gamet्स fusion of gamet्स जब gamet्स fuse हो जाते हैं तो उनकी miniature form में जो life थी उनकी further growth हो जाते हैं complete embryo का निर्मान हो जाता है और उस embryo से नया जीव बन जाता है एसा इन थोरी वानों का मानना था अब डार्विंस ने थोरी थी यह तीजरी कुलसी थोरी थी pen genesis pen genesis pen genesis pen genesis थोरी किस ने दी थी डार्विं में pen genesis का मतरा वाता small particle according to this theory small particles देखो थोड़ी सी बात यहां पर बदली मौइस्ट वेब पर थोरी में क्या कहते थे मौइस्ट वेब रिलीज होते है हर बोड़ी पार्ट से मिलगी और फ्लूड थोरी वाले क्या कहते थे कि मौइस्ट वेब पर रिलीज नहीं होते फ्लूड रिलीज होता है हर बोड़ी पार्ट से मिलगी लेकिन डार्विं जी क्या कहते थे कि ना तो मौइस्ट वेब पर ना फ्लूड छोटे छोटे particles small particles bracket बली ते रिता हूं PANGENE रिलीज from from all body parts all body parts which which blend all mix and converted into वे छोटे छोटे पार्ट जो PANGENE कहलाते थे वो हर body parts से निकलते हैं मेरी की during sexual intercourse जैसे के अब पहले बता चुके हैं and mix होके converted into embryo converted into embryo which give which give next generation और यह embryo क्या देगी next generation which give next generation के रूप में विक्षित हो जाएगे तो यहां पर छोटे particles स्मॉल पार्टिकल्स रिलीज होते हैं उनको पेंजीन कहते हैं पेंजेर्यासिस कि मेंडल से पहले भी कुछ प्रियास किये गए थे concept of fundamentals को बताने के लिए लेकिन वो सफल नहीं होए थे इसलिए इनको blending theories कहा गया जिसके यहनिके अगहारलेस यह किसी प्रकार का इनके पिछे कोई अगहार नहीं था अब पांचली थे germplasm theory कुनसी theory germplasm theory यह वीजमेनन ने दिया था इस थेयोरी को germplasm theory germplasm theory given by Wiesmann Wiesmann W-E-I-S-M-A-N-N Wiesmann According to this theory यह थेयोरी क्या कहती है According to this theory जो germplasm है जो protoplasm है वो immortal है वो मरता नहीं है According to this theory germplasm यह जो protoplasm भी कह सकते हैं which transmit from which transmit from which transmit from from transmit from from one generation to from one generation to next from one generation to next क्या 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 Wiesmann and साब क्या कहते थे कि जो germplasm है वो एक generation से दूसरी generation में जाता रहता है और यह कभी नहीं मलता तो this theory is also known as इसको हम this theory is also known as continuity of germplasm continuity continuity of germplasm theory इसको germplasm theory भी कहते हैं तो हरे theory उ Due वाले ने यह बताने का प्रयास किया की जुठ जुठे पार्टिकल निकलते है या कोई तूडी कहते है नहीं पार्टिकल नहीं निकलते है Moist grouping पर निकलते है कोई तूडी कहते है नहीं mindset force पर नहीं fluid निकलता है पेंजीन वो फ्यू जो एंब्रियों बनाके और नेस्ट जनरेशन तयार करती है तो यह सब ही थियोरी जो इन एरिटेश थी जिसके पीछे कोई वो ठोस कोई साइटिफिक बेस नहीं था फिर यह थियोरी फेल होए इनके फेल होने के पीछे इनके अगेस्ट में कुछ अगेंश्ट यह तुड़ा सा इंपोर्टेंट एविडेंश्ट सबूत किसके अगेंश्ट इन थियोरीज के अगेंश्ट एविडेंश्ट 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 एविडें कुछ evidences, जैसे, sex of traits does not blend or mix in unisexual organism, sex of traits या जो कुछ sexual traits होते हैं, वो mix नहीं हो सकते, जैसे, sex of traits does not blend या mix, जो sexual traits होते हैं, वो मिलते नहीं हैं, blend नहीं होते हैं, mix नहीं होते हैं, in unisexual organism, unisexual organism, unisexual organism, जैसे इसका भाव समझे, माली जी ठीक है, sexual intercourse के दोरान, वो जो traits हैं, वो मिल जाते हैं, और embryo बन जाता हैं, बट इस case में देखे, अगर जीव organism है ही unisexual, तो फिर उसके traits किसके साथ मिलेंगे, नहीं मिल सकते, अगर वो organism है ही unisexual, उसको इंटर, उसकी sexual, इंटर-sexual course की जुरूद नहीं है, तो अगर उसके traits कैसे मिलेंगे, यही रिखा है, sex of traits, does not blend or mix, in unisexual organism, ठीक है, sexual intercourse के अदरा, वो उन में मिल जाते हैं, लेकिन unisexual organisms के अदर, वो किस तरीके से, मिक्स करेंगे, तो यह सही तासा यह अर्थ हुआ, कि जो blending theories हैं, वो उसके साइट और सबूत नहीं है, तो उसकी against यह evidence निकल के आया, कि unisexual organism के अंदर, ऐसे इस तरीके से, traits का mix होना, या blend होना संभाव नहीं है, दूसरा, आप बाहन दीजिए, production of, production of, production of, production of, intermediate, intermediate, skin color, skin color, individual, individuals, production of, production of, intermediate, skin color, individual, from, from, dark and, fair, color, parents, is not possible, is not possible, एक और evidence के खिलाब क्या है, मान लीजिए, parents है, एक parents का color, dark है, मता का या पिता का, और दूसरे parent का color, fair है, उन में से किसी का fair, अगर एक dark color का parent है, और एक fair color का parent है, तो, obviously, उनका जो बच्चा होगा, जो next generation होगी, क्योंकि अगर दोनों के trait mix होते है, अगर दोनों के character mix होते है, तो intermediate color का बच्चा पैदा होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है, बच्चा तो dark color का भी हो सकता है, बच्चा तो fair color का भी हो सकता है, बच्चा intermediate color का भी हो सकता है, But according to blending theories, intermediate color individuals produce होना चाहिए, क्योंकि जो parents हैं, वो dark और fair color के हैं, जब dark और fair color को mix किया दता है, यानिकि ये blending होती है, तो intermediate color का बच्चा पैदावना चाहिए, लेकिन ऐसा possible नहीं है, क्योंकि बच्चा किसी भी color का, light का, dark का, intermediate का हो सकता है, तो ये possible नहीं है, यानिकि 100% possible नहीं है, हम ये कहें तो, क्योंकि होतो सकता है, बट वो 100% sure नहीं है, कि वो intermediate color का ही होगा, जोरी नहीं, वो भाई dark color का ही हो सकता है, बच्चा और fair color का ही हो सकता है, तीसर, atavism, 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 a-t-a-v-i-s-m, ये important, ये term के आ जाती है, देखो, अब कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, उन में ancestral traits आ जाती है, मतलब उनके पूर्बजों के कुछ बुना जाती है, लेकिन वे बुन, उनके जो current parents हैं, यानि के जो माता-पिता हैं, उन में नहीं है, समझ के देखिए, जैसे, जो दादा-दादी, उनके भी दादा-दादी, उनके traits बच्चे में आ जाएं, लेकिन वे traits उसके जो माता-प किता हैं उन्होंने ना इस सिर्फ प्रोसर्स या फिनोमेना क्या कहते हैं एट आपीरेंस ओफ इस ओफ संप्रेट्स अंशेस्टरल ट्रेट्स अंशेश्टरल ट्रेट्स Appearance of some Ancestral Traits Ancestral अमतलब पूर्वजोगे Traits In Individual जो नई जनरेशन है उसमें आजाती है कुछ से पूर्वजोगे गुड़ कुछ पूर्वजोगे गुड़ Which are absent in Current Parents जो उसके माता पिता है जो Current Parents है उन में वो गुण नहीं है यानि के माता पिता के गुण उसमें नहीं है दादा दादिया उन के दादा दादे के गुण बच्चे में आ जाती है जैसे अब मनुष्य को देखो हमारे जो Ancestor है वो Reptiles यानि के जो टेल टेल जो एनिमल है जिनकी पूछ होती थी Reptiles हम उन से इवोर्ड होके आएं तो हमारे Ancestor को न वे Reptiles तो Reptiles की क्या होती थी पूछ अब हमारे पेंट्स में तो पूछ नहीं कई बार ऐसा हो जाता है कि जो कुछ बेबी होते हैं उनके अंदर छोटी सी पूछ लाइक स्ट्रक्चर डवलप हो जाती है अब पूछ लाइक स्ट्रक्चर जो डवलप हो ली वो किसका करेक्टर है Ancestor का यानिके माता पिता में तो वो पूछ नहीं थी तो इसकों क्या कहते हैं At a vision तो एकजम्पल जैसे Appearance of small tail in some baby Appearance of small tail Appearance of small tail Example Appearance of small tail in some babies Show at a vision At a vision और ये tail जो उसके current parents है जो उसके माता पिता है उसमें नहीं होती एक और evidences है क्या देखो अब ये कहते हैं कि जो particle है या जो fluid है या जो moist weapon है वो mix हो जाता है और नहीं embryo बन जाती है नहीं organism बन जाता है ठीक लेकिन अगर दो species को आपस hybridize करवा दिया जाएगे तो फिर कैसे बात बनेगी हो यानकि hybrid भी तो उत्पन होते हैं वो दो variety से भी या दो species से भी मिलके बनते हैं तो ये कैसे possible हुआ ये तो blending थोरी के against है क्योंकि blending थोरी तो ये कहती है कि जो parents है वो same species या same variety या same family के होने जाएगे लेकिन अगर different variety और different family और different species को अगर आपस में allow to hybridize किया जाए तो फिर hybrid उत्पन होता तो फिर वो वाइबल कैसे है different species ये different variety का होते हुए भी वो वाइबल कैसे है production of production of inter specific inter specific यानि कि दो species के आपस में मिलाने से production of inter specific hybrid इंटर वेराई तर हाइब्रीड या inter breeding hybrid इंटर ब्रीटिंग hybrid दो अलाग अलाग breed से एक hybrid डवलप किया जाए दो अलाग अलाग variety से एक hybrid डवलप किया जाए production of inter specific hybrid is इंटर स्पेसिफिक hybrid is इंटर के लिए डिस्कार्ड करने के लिए डिस्कार्ड अब ब्लेंडिंग थोरीज यानि कि ब्लेंडिंग थोरीज को फेल करने के लिए यह एक्जांपल भी क्या है तो राग उनके पारेटे मान भी लिया कि वह पारेटे के रिलीज करते हैं या वैपर रिलीज करते हैं अब डाइवलप्मेंट के पीछे क्या कारण थे यह ब्लेंडिंग थोरीज नहीं बता पाई थी इसलिए ब्लेंडिंग थोरीज को फेल करने में प्रोडक्शन ओफ हाइब्रिड काफी रिस्पॉंसिब्रिटी के साथ काम करता है क्योंकि हाइब्रिड अगर डाउन अप नहीं होंगे तो इसका मतलब ब्लेंडिंग थोरीज कुछ अधतक सफल हो सकती है लेकिन हाइब्रिड डवलाप होने लग रहे हैं तो फिर ब्लेंडिंग थोरी आफेल होती है क्योंकि ब्लेंडिंग थोरीज एक स्पीसिज या एक वरायाइटी के जो पेरेंट्स हैं वो अगर सेक्शन इंट्रकोर्ष करें और मान भी लिया जाए क्योंकि बोड़ी से रहे हैं तो प्रड़क्शन ओफ आयवरीड इस रिस्पोंसिबल डिस्वर्ड लेंडिंग थोरीज तो यह इसके अगेंस्ट में यह क्या थी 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 तो इस तरीके से यह जो ब्लेंडिंग थोरीज थी यह क्या होगी फेल होगी अब हम जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर वो इनरिटेंस्टिक कंसेप्ट को बताने में सफन हुआ तो आगे करेंगे सम्थिंग अबाउट जीजे मेंड़ा